आपको नहीं पता कि कहा प्रत करें कि मेल पे आप कुछ चीजे रखते हो यह तो आपको गूगल ड्राइव के बारे में पता होगा उससे कुछ चीजे रखते हो बट और एक चीज जो है वैं ड्राइव वहां पे भी आप बहुत सारा डेटा स्टोर कर सकते हो आपको मैं OneDrive के बारे में कुछ चीज़े बताते हूँ अभी जैसे क्या है OneDrive, so it's a online file storage, you can get to form anywhere, ठीक है, so आप इसमें mobile से, laptop से, computer से, कहीं से भी आपकी files, PDF हो, video, images हो, किसी भी तरीकी file store कर सकते हो, तो आपके लिए यहाँ पर जब आप OneDrive पर account sign up कर लेते हो, तो आपको आपके laptop, अगर यह laptop की screen है, या computer की, तो इस तरीके का icon बनके आजाएगा, तो आपको इस तरीके से आप इसमें folder बनांके, इसमें आप presentations आपके store करो, video store करो, जो भी आपकी material है, वो store कर सकते हो, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर OneDrive पर आपको जैसे चाहते हो, तो आपको upload का option देता है, तो आप पर upload कर सकते हो, या तो आप जब create करते हो document तभी उसमें से उपर हो, OneDrive पर, तो आपका यह online data store रहेगा, चीछिए, तो आपको यह phone और tablet में भी यह अलग-अगर phone है, आपके पास mobile phone तो Google Play Store पे मिल जाएगा, Microsoft Office में, और Apple के store पे भी यह application मिल जाएगा, ठीक है, इसमें यह नहीं है कि आपने store कर दिया, अगर आपके Excel में आपने कुछ लिखा है, तो आप वही पर जाके open करके, वही पर edit कर सकते हो, और वह फिर save करके, वह updated file यहाँ पर save होती रहेगी, तो यह एक बहुत अच्छी बात है, OneDrive की, next thing is, create docs from anywhere, it means, अगर आपका, यहाँ पर जैसे मेरे laptop है, मैं अभी काम कर रही हूँ, गट मैं कभी कही बाहर गई और laptop नहीं लेके गई, और मुझे access करना है, तो मुझे just OneDrive के, वहाँ पर sign in करता है, दूसरे location से, किसी का mobile लेके, या किसी के laptop से, या कही पर भी cyber cafe से, जो, वो होता है, तो उनके तरफ से भी हम, कही से भी sign up कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि मेरे ही laptop से में sign up करो, जैसे email करते हैं, वैसे, next thing is, आप edit docs, docs means documents, on the go, on the go means, जब भी आप कही ट्रावल कर रहे हो, या कही जा रहे हो, तो उस टाइम पर, आप अराम से, जैसे, एरो प्लेन में क्या होता है, कि जब आप प्लेन में ट्रावल करते हो, तो आपको सारे files, सारे, मतलब, internet access बंद रहता है, most of the time, तो आप आप यहारा edit का काम कर सकते हो, then, share and collaborate, so, इस तरीके से, यह file आप अगर किसे से share करते हो, तो अगर, इस file में जैसे 5 pages, 12 pages से, ठीक है, इस document में, तो मैंने सब उस 5 pages पर work मैंने किया है, और next pages पर मैं चाहते हो, कि कोई colleague आपका work करे, तो उनके, उनको share कर दूंगी मैं, तो वो लोग निस्ट काम, निस्ट काम यहां पर कर सकते हो, तो यह बोगत एक अच्छा option है, same, similar things applies to PowerPoint presentation as well, and so, you can just sign up to this account and just get benefited from this account, this is really very good as far as I know.